हेलो गाइज वेलकम तो व्यास अकेडमी ओनलाइन क्लासेज पिछले वीडियो में हमने जो टॉपिक लिये थे कि किस तरह से आर्कोलोजिकल सॉर्स हमें हिस्ट्री के बारे में जानने में मदद करते हैं साथ ही साथ जो दूसरा सॉर्स मैंने बताया था लिटरेशी सॉर्स ज कितनी केसे क्या हो सकती है इसको हम नापने के लिए हम टाइम का या डेट का यूज कियते हैं जैसे कि हम कहते हैं कि सो साल पहले कोई राजा था या सो साल पहले वो व्यक्ति वहां का प्रधान मंत्री था या सो साल पहले उस जगे पर उस व्यक्ति का शाशन था तो यह हम सो साल जो हम use करते हैं और आप सब जानते हैं कि हमारे जो time है वो time को हम date, month या फिर days, year इनमें convert करके हम time को देख सकते हैं जैसे कि अब हम यहां पर देखते हैं कि what is that means, that means का मदलब कि कोई भी गटना किस समय पर अगर होती है तो हमें उसके गटना की exact timing पता चलती है, जैसे हम अंदाजे से कह सकते हैं कि आज से 5000 साल पहले भारत में सिंदु गाटी सब्यता विक्सित थी बट उसका कोई एक निश्चित time नहीं है कि यह गटना या यह जगे या यह सब्यता इस समय में विक्सित हुई बट अगर हमार पास time होगा या हमार पास date होगी तो हम उसको show कर सकते हैं कि यह फला गटना या यह चीज इस time में विक्स जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारा देश 15 अगस्त 1947 को आजात हुआ था तो 15 अगस्त यानि कि 15 अगस्त 1947 एक हमार पास date है जिससे हमें पता चलता है कि date हमारे लिए history जानने में कितनी valuable है तो इस तरह से हमने date का मिन्स जाना next हम देखते हैं कि history is the usually divided into the three parts अब इतियास को या history को हम तीन भागों में divide कर सकते हैं क्योंकि हमने देखा जिससे कि उस समय जब date का प्रचलन नहीं था या time का प्रचलन नहीं था तो किस तरह से हम गटनाव को अलग-अलग भागों में विबाजित करते थे तो इसके लिए हमने तीन भाग बता हैं कि instant history, medieval history and modern history अब यह तीन पार्ट को अगर हम देखे तो यह instant history का मिन्स यह होता है कि यह वो समय था जब मनुष्य मानव सब्यता का विकास हुआ था और मनुष्य पाशान काल में रहता था उस समय उसकी इसी थी जैसे कि जानवरों की होती है उसमें सोचने समझने की बुद्धी नहीं थी वो केवल अपना पेट बढ़ने के लिए रहता था जिवित रहता था तो वो गुफाओं में रहता था पढ़ना लिखना उसको कुछ नहीं आता था तो ये वो समय था जब हम मनुश्य के बारे में अध्यन कर सकते हैं और इसकी अगर हम देखें तो लगबग इसको दो लाख से चाल लाख साल पहले की इस्तिती अगर हम इसको देखें तो मान सकते हैं तो इंसेंट हिस्ट्री के बाद आता है मेडाईवल हिस्ट्री मेडाईवल हिस्ट्री का मतलब मींस यह होता सकता है कि जब मनुष्य एक जग़़ पर सेटल होकर रहने लग गया और साथ ही साथ क्रशिवा काम करने लगा साथ ही वो मकानों को बनाने लगा और इसके अलावा सबसे मैन और important things कि वो पढ़ना लिखना समझ गया था तो ये समय वो था medieval history का जिसे जिसे समय भी था medieval history और आगे बड़ी और एक समय ऐसा आया कि मनुष्य दुनिया के इस अर्थ के जितने भी प्राणी है सबसे और सबसे बुद्धिमान प्राणी बन गया क्यों क्योंकि उसकी बुद्धी का बहुत ही ज़्यादा उसका माइन का बहुत ही ज़्यादा विकास हुआ तो ये सब समय था medieval history का और इसको अगर हम देखे तो medieval history लगबग 10th century से या 14th century तक आप इसको मान के चल सकते हो तो ये medieval history के बाद next topic आता है अपना modern history modern history का मतलब होता है कि लगबग 14th century से लेकर आस दिन तक का time जो भी गटना होती क्योंकि अब हमारे पार source आ गया था time आ गया था जिससे कि हमें किसी भी गटना के बारे में जानकारी मिल सके जैसे कि first world war कब हुआ second world war कब हुआ America कब आ जाद हुआ तो उसकी एक detail अपने पास date होती है जिससे कि हमें उस गटना के बारे में information मिल सके तो ये सब संभव हो पाया modern history की मदद से तो इस प्रकार से हमने देखा कि history को तीन भागों में हमने किस तरह से divide किया next topic आता है कि अब हम history के बारे में जानते है तो कोई सी भी गटना के बीचे अगर आपने एक चीज और notice की होगी कि कोई भी date या वगेरा लिखते है तो उसके बीचे BC या AD लिखा हुआ आता है यह क्यों लिखा हुआ आता है यह समय को गिनने के लिए यूरोपी पद्दती चालू की गई थी BC का मिन्स आप यहां पर देख सकते हो before Christ before Christ का मतलब होता है कि इसा के जन्म से पहले जितनी भी गटना हुई वो सब BC के अंतरगत आएगी ठीक है जब इसा का जन्म नहीं हुआ था और समय कोन सी गटना को किस रूप में लिखना है तो उसके लिए हमने BC शब्द का यूज किया next देख सकते हो AD AD का मतलब होता है जब इसा का जन्म हो गया वहीं से आप देख सकते हो इस भी कलेंडर की स्थापना भी हुई थी चालू भी हुए था आज हम देख सकते हैं जैसे कि आज हम भी 2020 या 2020 चल रहा है तो वो 2020 यानि कि इसा मसी के जन्म को 2020 वर्स हो चुके है तो इसका मतलब AD का मतलब यही हुआ इन डॉमिनो यानि कि इन दे यर आफ दा अवर लोड मिंस AD तो इस प्रकार से हमने इस पूरे चेप्टर को हमने देखा किस तरस से डेट का यूज किया जाता है उसको भी देखा तब तक आज के लिए बस इतना है थाइंक ये वेरी माच